हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल Abhi Update पे। आज के हम सभी के साथ इंपॉर्टेंट वीडियो में, और आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे जो आप सभी जानते हो, आप सभी का class 12 का एग्जामिनेशन कंटिन्यू चल रहा है और आप सभी के जो आपका इंग्लिश के एग्जामिनेशन जो है कल एंड हो चुका है। सभी कैंडिडेट इंतज़ार कर रहे हैं अपने इंग्लिश पेपर का कंप्लीट सॉल्यूशन को लेकर। जी हाँ, आप सभी कैंडिडेट के साथ हम आ चुके हैं आप सभी के कंप्लीट पेपर के सॉल्यूशन के लिए। जी हाँ, पूरे पेपर को कंप्लीट सॉल्यूशन यहाँ पर डिस्कस करेंगे। जो भी चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं अपने चैनल Abhi Update पे, चैनल Abhi Update को Subscribe कर लीजिएगा, साथ साथ बेल आइकन को क्लिक कर लीजिएगा। चलिए मूव करते हैं विदाउट टाइम वेस्ट किए हुए आप सभी के इंग्लिश पेपर के कंप्लीट सॉल्यूशन के लिए। जी हाँ, बिल्कुल भी यहाँ पे कुछ भी आपसे बात डिस्कस नहीं करेंगे, अदर सीधे सीधे टॉपिक पे हम लोग से फोकस करते हैं आप सभी के एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, और आप सभी के जो नेक्स्ट एग्जामिनेशन है उसको लेकर भी डिस्कस हम कर चुके हैं और एक्सपेक्टेड मोस्ट एक्सपेक्टेड Topics हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। आने वाले वीडियोस में भी आपको मिलेगा। Chemistry जो आप सभी के साइंस स्ट्रीम के स्टूडेंट्स का जो नेक्स्ट एग्जामिनेशन उसके रिगार्डिंग हम लोग डिस्कस करेंगे। चलिए विदाउट टाइम वेस्ट को मैंने जैसा पहले बताया, इसमें हम इंग्लिश के पेपर को डिस्कस कर रहे हैं, कंप्लीट पेपर डिस्कस करेंगे। My dear friend, set number 1 आपका हो या फिर सेट 2 हो या सेट 3। चलिए, क्योंकि अभी यूट्यूब पे आपको किसी ने कंप्लीट सॉल्यूशन नहीं दिया होगा, तीनों सेक्शन को लेकर तीनों सेट्स को हम लोग डिस्कस करेंगे पूरी तरीके से। जी हाँ, देख सकते हैं मेरे पास तीनों सेट अवेलेबल है, चाहे वो लैंग्वेज का पोर्शन हो, सॉरी आपका अगर बात करें रीडिंग स्किल का पोर्शन हो, चाहे लिटरेचर का पोर्शन हो, चाहे आपका आ, कोई भी पोर्शन हो, प्रेज हो चाहे पोएट्री हो, सभी चीज़ों को लेकर हम डिस्कस करेंगे यहाँ पे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं विदाउट टाइम वेस्ट के हुए। आप देख सकते हो फ्रेंड, यहाँ पे सेट नंबर 2 है, मैं सेट नंबर 1 से स्टार्ट करूँगा आप सभी के सामने, और सेट 2 भी डिस्कस करेंगे और सेट 3 भी डिस्कस करेंगे, सारे पेपर को यहाँ पे डिस्कस करेंगे my dear friend. तो चलिए मूव ऑन करते हैं और देखते हैं। देखिए आपको मैं दिखा देता हूँ, देखिए पहले मैं सेट 2 दिखा रहा हूँ, देख सकते हैं। अभी मैं चलता हूँ पहले सेट 1 से, सेट 1 का भी मैं कंप्लीट सॉल्यूशन डिस्कस करूंगा। चल प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दिएगा सभी कैंडिडेट के पास और साथ साथ शेयर कर दी इस वीडियो को, जैसे कि आपको जो भी अपडेट हो आपको सबसे पहले प्रोवाइड हो पाए। मूव ऑन करते हैं, देखते हैं फ्रेंड आप सभी के कंप्लीट सॉल्यूशन। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं सेट 1 से। चलिए फ्रेंड मूव करते हैं। देखिए जैसा कि मैंने आपको बताया सारे सेट को मैं डिस्कस करूंगा। चलिए आप देख सकते हो सेट नंबर 1 हम लोग आ चुके हैं। देखिए बिल्कुल भी परेशान मत, थोड़ा सा आपको वीडियो लंबी होगी बट यहाँ पे आपको पेपर का कंप्लीट सॉल्यूशन मिलेगा। चलिए विदाउट टाइम वेस्ट के शुरू करते हैं। देखिए सेट नंबर 1 है, सेट नंबर 2, सेट नंबर 3, तीनों पेपर को मैं डिस्कस करूंगा। मूव ऑन करते हैं। देखिए जो आपका जो पैसेज था पहला सेक्शन ए का आपका Set 1 का ये सेम था, Set 1 में भी, Set 2 में भी, Set 3 में भी, बट मैं आपको सभी पेपर के सॉल्यूशन डिस्कस कर रहा हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले वन क्वेश्चन, सबसे पहले आपने पेपर पैसेज पढ़ा होगा, तो पैसेज 1 का जो पहला क्वेश्चन का जो आंसर होगा आप सभी के साथ मैं डिस्कस कर रहा हूँ। देख सकते हैं क्वेश्चन आपका जो सीधे से पूछा गया, complete the sentence by choosing an appropriate option. Most people conclude that the cricket is a primarily a game because of, तो इसका फ्रेंड आंसर होगा option number C is the right answer. Is right answer for it include the physical activity. क्या फ्रेंड इसका आंसर हो friend physical activity is the right answer for this question. Move on करते हैं my dear friend question number second की तरफ। आपको सेकंड क्वेश्चन का जो आंसर हो फ्रेंड यहाँ पे कमेंट करना था, comment on the writer reference to the cricket does not reveal any a secret of existence. तो आपको कमेंट करना था, इसके आंसर जो आपको मैं बता दूँ, इसका जो एग्जैक्ट आंसर होगा my dear friend वो आपको मैं बता दूँ, यहाँ पे देख सकते हैं इसका जो आंसर होगा आपका वो यहाँ पे लिखा, देखिए आपका a good a good match of cricket or of any other game neither add to existing stock of human knowledge nor reveal any secret existence is the right answer of question number B. Answer B का जो होगा राइट आंसर फ्रेंड आप देख सकते हो। चलिए मूव ऑन करते हैं क्वेश्चन थर्ड की तरफ। जो थर्ड क्वेश्चन तो जो आपका पूछा गया था यहाँ पे, list two response which, uh, which watching a game of cricket gives rise to. तो इसके जो टू रिस्पॉन्स होंगे फ्रेंड वो पहला रिस्पॉन्स मैं आपको बता दूं, पहला रिस्पॉन्स होगा आपके आंसर नंबर 3 का, वो होगा आपका पहला एंटरटेनमेंट। जी हाँ, पहला क्या होगा आपका एंटरटेनमेंट, और दूसरा रिस्पॉन्स जो होगा वो होगा आपका experience the trial of war without exposing us to its danger. जी हाँ, इसका राइट आंसर होगा। मूव ऑन करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ की तरफ। क्वेश्चन फोर्थ जो आपका पूछा गया फ्रेंड वो क्वेश्चन आपका क्या है देख लेते हैं। Uh, select the option that convey the opposite of the destroy from the word. तो फ्रेंड इसका जो आंसर होगा क्या होगा फ्रेंड, आपको बात करें ऑप्शन जो रिवील है, एक्सपीरियंस है, जनरेट है और पर्जिंग है। तो इसके जो ऑप्शन का जो correct answer friend option number C is the right answer for this question. जी हाँ, answer C is the right answer for this question number fourth. Move on करते हैं क्वेश्चन फोर्थ जो आपका के बाद फिफ्थ क्वेश्चन पे। फिफ्थ जो आप क्वेश्चन देख रहे हो इसका जो राइट आंसर फ्रेंड वो आपको मैं बता दूं सीधे, जो राइट आंसर फ्रेंड आप देख सकते हो यहाँ पे जो राइट आंसर होगा क्या होगा फ्रेंड आपको मैं बता दूं, option number C is right answer for this question. जी हाँ, इसका भी आंसर सी होगा राइट आपका। It is a necessary for game to aggressive in order to build excitement. Okay my dear friend, move on करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। इसी पैसेज का जो सिक्स्थ क्वेश्चन का जो राइट आंसर फ्रेंड मैं आपको बता दूं, इसका जो राइट आंसर सिक्स्थ क्वेश्चन का वो भी आपका फ्रेंड ऑप्शन नंबर सी जो है राइट है यहाँ पे। A spectator who enjoy the match as an armchair soldier is the right answer for this question. Move on करते हैं फ्रेंड क्वेश्चन सेवन्थ की तरफ। Why does the writer compare games to a morality play? तो फ्रेंड इसका जो राइट आंसर फ्रेंड आपको मैं बता दूँ, ये आपका पैराग्राफ 2 से मिल जाएगा। जी हाँ, providing safe outlet for our aggression is right answer for this question. जी हाँ, providing safe outlet for our aggression is right answer. Move on करते हैं फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आप देख सकते हो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है फ्रेंड आपका क्वेश्चन नंबर एट्थ है। एट्थ क्वेश्चन आप जो पूछा गया फ्रेंड देख सकते हैं, the writer says that the game can calm and impatience without creating and conflicting by a, तो फ्रेंड इसका जो राइट होगा फ्रेंड आंसर एग्रेसिवनेस होगा। क्या होगा फ्रेंड इसका? By aggressiveness is the right answer for this question. Move on करते हैं फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आप सभी का देखने को मिलता है जो आपका है, the writer advice to player the game should not become aggressive because, तो फ्रेंड इसका जो राइट आंसर होगा फ्रेंड आपका, क्योंकि कोई जीतना या कोई जीतता कोई हारता है फ्रेंड, कोई भी गेम में सब वॉर एंड फियर होता है, कोई जीते कोई हारेगा, तो फ्रेंड इसका जो राइट आंसर होगा फिर मैं बता दिया मैंने। मूव ऑन करते हैं क्वेश्चन टेंथ की तरफ। जो टेंथ क्वेश्चन आपका, आपका क्वेश्चन टेंथ आपको select the suitable title above the passage, जो पैसेज दिया था उसका सुटेबल टाइटल बताना था। तो आई होप जो आपने टाइटल लिखा हो बहुत ही सिंपल टाइटल था, the true spirit of playing game is right answer for this question. और friend option number D is right answer. Move on करते हैं फ्रेंड सेकंड पैसेज की तरफ। सेकंड पैसेज जो था वो आपका थोड़ा सा आप देख लेते हैं। पैसेज जो था इसका जो राइट आंसर मैं बात करूँ सीधे, क्योंकि मुझे टाइम वेस्ट नहीं करना है, आप सभी का अगले पेपर की तैयारी कर रहे हो। तो चलिए फ्रेंड अगले क्वेश्चन के आंसर देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन जो सीधे पूछा गया आपका, इसका जो राइट आंसर फ्रेंड देख सकते हैं आप ट्रू और फॉल्स था। तो फ्रेंड इसका जो राइट आंसर friend option number not given और ऑप्शन नंबर सी, इसका फ्रेंड इसका जो आंसर मैं बात करूँ सीधे, इसमें ऑप्शंस नहीं अवेलेबल थे, तो according to my point of view not given इसका राइट आंसर। बहुत सारे यूट्यूब पे अलग अलग आंसर्स बता रहे हैं, बट आप इसको कंफ्यूज मत होइए, इसका जो आंसर होना चाहिए फिर according to my point of view not given. जी हाँ, if there is no information on this. Okay friend move on करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सेकंड जो क्वेश्चन आपका है यहाँ पे, select the option that displays the most, uh, likely reason for bird hits. तो फ्रेंड इसका जो आंसर होगा सेकंड क्वेश्चन का वो होगा फ्रेंड आप सभी का option number B is the right answer for this question. जी हाँ, इसका जो आंसर होगा सेकंड का the at the time of landing और टेकिंग ऑफ। ओके फ्रेंड मूव करते हैं क्वेश्चन थर्ड की तरफ। क्वेश्चन थर्ड जो आपका है complete the sentence appropriate with one word. तो फ्रेंड इसका जो राइट आंसर होगा friend smaller plane are generally more blank than longer, uh, larger ones. तो इसका सस्पेक्टिबिलिटी, इसका राइट आंसर फ्रेंड क्या होगा आपका susceptibility, susceptibility is right answer for this question. जी हाँ, सस्पेक्टेबल।
ओके फ्रेंड, मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। जो नेक्स्ट जो आपका जो क्वेश्चन है आपका फोर्थ क्वेश्चन, इसका जो राइट आंसर होगा फ्रेंड, ऑप्शंस आपके पास अवेलेबल है, आप देख सकते हो यहाँ पे। तो इसका जो राइट आंसर होगा फोर्थ का friend, option number B is the right answer friend. The pilot must land at the earliest airport is the right answer. Move on करते हैं क्वेश्चन फिफ्थ की तरफ। क्वेश्चन फिफ्थ जो आपका इस पैसेज का है, based on the reading of the text state a point to further the statement. तो इसका जो राइट आंसर फिफ्थ का वो होगा friend option number A is the right answer for this question. जी हाँ फ्रेंड, फिफ्थ क्वेश्चन का राइट आंसर ए होगा, but only a few are a dangerous. Okay my dear friend, move on करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सिक्स्थ क्वेश्चन का जो राइट आंसर फ्रेंड देख सकते हो, इसमें आपको कंप्लीट करना है सेंटेंस को। तो इसका जो राइट आंसर फ्रेंड सिक्स्थ का हम बात करते हैं, we can say this because, because it's high in high altitude. इसका राइट आंसर फ्रेंड आपका फ्रेंड आपको सॉरी फ्रेंड इसका मैं बताता हूँ, सिक्स्थ क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा उस समय एक्सीडेंट के चांसेस ज़्यादा थे। जी हाँ, that time accident chances is a more. Okay, move on करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन्थ की तरफ। सेवन्थ क्वेश्चन जो आपका है यहाँ पे, इसको भी कंप्लीट करना था सेंटेंस को। तो फ्रेंड इसका जो आंसर होगा फ्रेंड आपका movement and not possible, movement to seven possible नहीं था। मूव ऑन करते हैं क्वेश्चन नंबर एट्थ की तरफ my dear friend. Next question जो आप सभी एट्थ का है, which are the area more prone to bird hits. उसमें कौन सा एरिया था, क्योंकि वो हाई एल्टीट्यूड पे था, जो एरोप्लेन फ्लाई कर रहे थे वो बहुत ही हाई एल्टीट्यूड पे कर रहे थे, इसका हाई एल्टीट्यूड आंसर होगा। ओके फ्रेंड, मूव ऑन करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन्थ की तरफ इस पैसेज का। तो फ्रेंड देख सकते हैं बहुत ही सिंपल था, इसमें रीड करना था टेक्स्ट को और स्टेट पॉइंट्स लिखने थे, तो आई होप आपने लिख दिया होगा इस पॉइंट को लेकर। टेंथ क्वेश्चन जो आप सभी का, इसका जो right answer friend option number D is the right answer for this question. जी हाँ, been alarming is the right answer for this question my dear friend. Move on करते हैं फ्रेंड सेकंड नंबर, आप देख सकते हैं आप ये इम्पेयर्ड कैंडिडेट्स के लिए था, सभी ने कर लिया होगा। अब बात करते हैं क्रिएटिव राइटिंग स्किल्स को। राइटिंग स्किल्स आप सभी का नोटिस दिया गया है यहाँ पे, नोटिस आपको लिखना है यहाँ पे। आई होप नोटिस आपने लिख लिया होगा, ध्यान से आप सभी ने लिखा होगा। 50 वर्ड्स लिमिट जो मैंने बताया था उसी के अकॉर्डिंग आपने लिखा होगा, और तो बेटर आपको मार्क्स मिलेगा, फुल आउट ऑफ फुल मिलने के चांसेस बहुत सारे कैंडिडेट्स के होंगे। और साथ साथ मूव ऑन करते हैं, सब देख सकते हैं राइटिंग सेक्शन तो बहुत ही सिंपल आया था, सिर्फ आपको फॉर्मेट को ध्यान रखना था, मैंने बताया था सारे फॉर्मेट के अकॉर्डिंग आपने लिखा होगा तो डेफिनेटली आपको मार्क्स मिले होंगे। मूव ऑन करते हैं सेट नंबर जो आपका सेक्शन सी है, यहाँ पे सेक्शन सी की हम बात करें, यहाँ पे सेक्शन सी के जो आंसर्स हम डिस्कस कर रहे हैं ये आप देख सकते हो एक्सट्रैक्ट आपके सामने है। एक्सट्रैक्ट जो है आपका, इसके जो आंसर्स मैं आप सीधे बता देता हूँ। इस एक्सट्रैक्ट के पहले मैं बता दूँ एक्सट्रैक्ट कहाँ से लिया गया था, एट माई मदर 66 से एक्सट्रैक्ट ये लिया गया था आपका। इस एक्सट्रैक्ट के जो आंसर्स आपके सामने हैं, क्वेश्चन जो पहला पूछा गया था choose the Choose the correct options in the above extract. Above extract आपका था जो दिया गया था, पहला in the above extract the narrator feels satisfied, fearful, nostalgic and regretful. तो इसका जो राइट आंसर होगा फ्रेंड पहले का option number B is the right answer friend, fearful is the right answer for this question. Move on करते हैं क्वेश्चन सेकंड की तरफ। Identify the word the extract means colourless. Colourless का मतलब क्या होता है फ्रेंड, इसका पेल। पेल क्या होगा इसका, कलरलेस का इसका आंसर होगा फ्रेंड। मूव ऑन करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ। थर्ड जो आपका क्वेश्चन है आपका, आपका एनालॉजी करेक्ट करनी थी यहाँ पे, तो स्माइल का क्या होगा फ्रेंड, यहाँ पे स्माइल का आपका, आपका एलिट्रेशन, एलिट्रेशन का हो या फिर रिपीटेशन, क्योंकि एक ही चीज़ बार बार हम रिपीट करते रहते हैं यहाँ पे आपके सिमिली में। तो ओके फ्रेंड क्या होगा यहाँ पे, स्माइल का क्या होगा, alliteration. Okay friend move on करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, फोर्थ क्वेश्चन देख लेते हैं। फोर्थ क्वेश्चन आपका क्या दिया गया, आपका फोर्थ क्वेश्चन आपका है यहाँ पे ऑप्शंस आपके पास अवेलेबल हैं, चूज करने थे करेक्ट ऑप्शंस यहाँ बताने थे। तो option number A is the right answer for this question. So one statement यहाँ पे ट्रू है बट सेकंड वाला फॉल्स है। ओके फ्रेंड मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की तरफ। यहाँ पे था what childhood fear is the poet referring to. यहाँ पे किस चीज़ को फियर रेफर कर रहा है, यहाँ पे लूजिंग there, उसको फियर है कि मदर उसकी लॉस कर चुकी है, बट ऐसा नहीं है, सिर्फ उसको फियर है। डर किसका है कि लूजिंग देयर मदर, उसने मदर को खो दिया है। नेक्स्ट देखते हैं आपका जो सिक्स्थ क्वेश्चन आपका, fill the blanks with appropriate words with the reference to the extract. तो आपको जो यहाँ पे एग्जैक्ट आंसर है उसका वो क्या होगा, colourless is the right answer. Colourless भी कह सकते हो या फिर डाइंग भी कह सकते हो। जी हाँ फ्रेंड क्या होगा, कलरलेस। ओके देख सकते हैं फ्रेंड यहाँ पे प्लीज़ वीडियो को चैनल को Subscribe करिएगा, साथ साथ बेल आइकन को क्लिक कर लीजिएगा, क्योंकि आपके नेक्स्ट पेपर साइंस के स्टूडेंट का केमिस्ट्री का है, उसके रिगार्डिंग इंपॉर्टेंट वीडियोस हम ले आ रहे हैं। एक इंपॉर्टेंट वीडियो मैंने बता दिया है, मोस्ट एक्सपेक्टेड Topics कौन कौन से आपको पढ़ने हैं चैप्टर वाइज, जो आपके केमिस्ट्री के रिगार्डिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपका नेक्स्ट एग्जामिनेशन ट्वेंटी एट्थ फेब को केमिस्ट्री का होने जा रहा है। और साथ साथ साइंस स्ट्रीम के स्टूडेंट का इकोनॉमिक्स एग्जामिनेशन, तो उसके रिगार्डिंग मैंने वीडियो बना दी है। नेशनल इनकम, नेशनल इनकम से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो नेशनल आपको पढ़ने के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसको डिस्कस करेंगे फ्रेंड, और भी चीज़ें डिस्कस करेंगे इकोनॉमिक्स में, तो आप जरूर चैनल के साथ जुड़े रहिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियोस आप सभी के लिए ला रहे हैं। चलिए फ्रेंड मूव ऑन करते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन्थ हो चुका है फ्रेंड, और सेक्शन I hope बहुत सारे कैंडिडेट्स ने किया होगा। क्वेश्चन नंबर एट्थ की तरफ देखते हैं, यहाँ पे एट्थ क्वेश्चन देख लेते हैं, सेवन्थ का बी भी देख लेते हैं फ्रेंड जल्दी से, बहुत सारे कैंडिडेट सेवन्थ का बी भी क्या होगा, तो सेवन्थ का बी का जो आंसर मैं सीधे बता देता हूँ। देखिए सेवन्थ के बी के जो क्वेश्चन का जो आंसर्स होगा एग्जैक्टली मैं बात करूँ यहाँ पे, तो इसका जो आंसर्स होगा आप सभी को मैं डिस्कस कर लेता हूँ। देखिए इसका जो आंसर होगा पहले क्वेश्चन का क्या होगा, देखिए इसका जो एक्सट्रैक्ट जो आपका दिया गया ये कहाँ से था, which is the sentiment expressed in the above extract. तो किस सेंटीमेंट को डिस्कस किया गया यहाँ पे, option number first and four is the right answer for. Okay five And one is right. Okay, identify the phrase the extract the suggest innocent desire. तो यहाँ पे childish longing is right answer, childish longing is right answer. Move on करते हैं थर्ड की तरफ। The road side stand owner pray for, तो फिर यहाँ प्रे कर रहा था कार स्टॉपिंग की कार स्टॉप कर जाए वहाँ पे साइड के किनारे खड़े होकर वो। Complete the following analogy correctly. Selfish का, सेल्फिश करके क्या होगा, personification is the right answer. क्या होगा, personification is the right answer. Move on करते हैं फिफ्थ क्वेश्चन की तरफ। फिफ्थ जो क्वेश्चन होगा इसके एग्जैक्ट आंसर की बात करें तो option number A is the right answer, one is true but two is a false. Okay, sixth question की बात करें यहाँ पे आपको एक्सट्रैक्ट को फिल the blanks करने से अप्रोप्रिएट रेफरेंस बताना था आपको। तो squeals of brake implies, implies stopping of car is the right answer, stopping of car is the right answer. चलिए फिर एट्थ क्वेश्चन देख लेते हैं। एट्थ क्वेश्चन भी आपके एक्सट्रैक्ट था, तो एक्सट्रैक्ट के क्वेश्चंस के आंसर्स को जल्दी से देख लेते हैं। देखिए पहला एक्सट्रैक्ट का जो पहले का जो आंसर होगा, why did the Charlie ask for two ticket, तो फ्रेंड इसका जो राइट आंसर होगा फ्रेंड हम बात करें आपको बहुत ही सिंपल था क्योंकि आपको लिखना था, तो I hope आपने लिख लिया होगा। क्वेश्चन सेकंड देख लेते हैं, complete the sentence by choosing the correct options. तो इसका जो राइट आंसर मैं बात करूँ यहाँ पे, तो option number A is the right answer for this question. ये thought is was not money. Okay okay, बात करते हैं थर्ड क्वेश्चन की तरफ। Select the option the best describe Charles in his extract, he is a, आपका option number D is the right answer for this question. जी हाँ, option number D is the right answer for this question. Fourth question देख लेते हैं, if you are trying to skin me suggest of, तो इसका right answer for to rob और मग अप समवन। जी हाँ, क्या होगा फ्रेंड, टू रॉब और मग अप समवन। ओके, अब इसके हम बात करते हैं और वाले सेक्शन की। और सेक्शन में जो क्वेश्चन जो आपका पूछा गया था ये आपका मिस्टर लैम्ब वाले चैप्टर से था। तो मिस्टर लैम्ब वाले चैप्टर के जो पहला क्वेश्चन का जो आंसर्स होगा बात करें यहाँ पे, तो क्या हो सकता है आप सभी का देख सकते हो यहाँ पे जो आंसर्स होगा अवेलेबल है आप सभी के सामने। सीधे मैं बात करूंगा क्वेश्चन सेकंड से, यहाँ पे choose the best option describe in Mister Lamb. तो इसका जो राइट आंसर होगा फ्रेंड आप सभी का हम बात करें तो आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो सेकंड का जो राइट आंसर होगा पॉजिटिव, आपका सब बात करें पॉजिटिव, सॉरी फ्रेंड इसका जो राइट आंसर हम बात करें तो यहाँ पे पॉजिटिव ऑप्शन नंबर डी कह सकते हैं, यानी कि इसका जो राइट आंसर होगा मिस्टर लैम्ब का पहले क्वेश्चन का, सेकंड क्वेश्चन का क्या होगा फ्रेंड, पॉजिटिव इसका राइट आंसर होगा। चलिए मूव ऑन करते हैं क्वेश्चन थर्ड की तरफ। थर्ड क्वेश्चन जो आपको दिया गया अप्रोप्रिएट बताना है आपका, इसका जो राइट आंसर होगा थर्ड क्वेश्चन का फ्रेंड वो होगा आपका option number B is the right answer for this question. जी हाँ, क्या होगा फ्रेंड यहाँ पे देख लेते हैं, they would be a repulsed by Derry is the right answer. Option number B is the right answer for this question. Okay friend, move on करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ की तरफ। फोर्थ का जो राइट आंसर फ्रेंड बात करें, what does the Mister Lamb mean by they might they might not, तो फ्रेंड इसका right answer friend if Derry is confident तो वह लैम्ब भी कॉन्फिडेंट होगा, क्योंकि दोनों कॉन्फिडेंट होंगे।
या हम और कह सकते हैं फिर if there is not confident तो भी वो कॉन्फिडेंट नहीं रहेगा। ओके फ्रेंड, इसका राइट आंसर है। मूव ऑन करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन्थ की तरफ। जो नाइन्थ आपका जो करना था इसमें भी एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चन थे। तो पहले एक्सट्रैक्ट की बात करें, जो पहले का जो आंसर होगा फ्रेंड because of, तो because they live and work in a dim light, क्योंकि वो रहना पसंद करते हैं डिम लाइट में। ओके, मूव ऑन करते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ इस एक्सट्रैक्ट के। तो सेकंड जो क्वेश्चन था which is not true, इसमें जो ट्रू नहीं है फ्रेंड वो होगा option number A, the hutments were shining and inviting as a right answer. Okay friend, move on करते हैं थर्ड क्वेश्चन की तरफ। थर्ड क्वेश्चन देख सकते हैं, the bangle workers, uh, workers lose their, uh, eyesight because they became adult because of they work in dim light. Option number B is the right answer for this question. Okay friend, move on करते हैं फोर्थ क्वेश्चन की तरफ। फोर्थ क्वेश्चन जो आपका है, which of the following is the most nearly means adjust in the context in the extract. तो फ्रेंड फोर्थ क्वेश्चन का जो राइट आंसर फ्रेंड होगा option number A, con-, condition is the right answer for this question. जी हाँ, फोर्थ का A is the right answer for this question. Move on करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। फ्लिकरिंग ऑयल लैंप का क्या आंसर होगा फ्रेंड, इसकी बात करें low and unsteady lightning is the right answer. No light होता है या डीम लाइट होता है उसको कहते हैं फ्लिकरिंग मतलब, ठीक है। What is the antonyms of the extract the word rarely, तो इसका जो answer friend always is the right answer for this question. Rarely का एंटोनिम्स क्या होगा फ्रेंड आपका, रेयरली का जो आपका बात करें यहाँ पे एंटोनिम होगा वो क्या होगा आपका, बात करें तो ऑलवेज होगा। फ्रेंड देख सकते हैं ये पेपर बहुत ही सिंपल था और इसके बाद जो क्वेश्चन थे वो लॉन्ग आंसर्स थे। आप सभी ने फोर्थ से फिफ्टी फोर्टी टू फिफ्टी वर्ड्स वाले हों या वन ट्वेंटी टू फिफ्टी वर्ड्स वाले, यानी कि टू मार्क्स वाले क्वेश्चन और फाइव मार्क्स वाले क्वेश्चन को भी आपने अच्छे से अटैम्प्ट किया होगा। तो आपका पेपर जो भी था मैंने सारे क्वेश्चन को डिस्कस करे, जो अभी एम सी क्यू बेस्ड थे, जो भी अप्रोप्रिएट क्वेश्चन थे, इन सभी के आंसर्स यहाँ पे हम बात करते हैं बहुत ही सिंपल थे, तो आपको समझ में आ गया होगा। कोई अगर आपको डाउट होगा तो जरूर पूछ लीजिएगा। चलिए मूव ऑन करते हैं। अब हम लोग सेट नंबर टू के सेट अभी देखिए मैंने Set 1 के सॉल्यूशन डिस्कस कर लिए हैं, क्योंकि मैंने बताया था Set 1, Set 2, Set 3 तीनों के सॉल्यूशन आपको अवेलेबल होंगे इस वीडियो में। तो आप सभी को सेट नंबर टू की तरफ चलते हैं। चलिए देख लेते हैं सेट। चलिए फ्रेंड देखिए जैसा कि मैंने बताया था सेट 2 भी हम डिस्कस करेंगे इसी वीडियो में, तो सेट 2 को भी आ चुके हैं। Set 1 मैंने पूरा डिस्कस कर लिया है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दिएगा, सभी कहने पर शेयर कर दीजिए। फिर मूव ऑन करते हैं सेट नंबर 2 के। देखिए पहला क्वेश्चन का मैं सीधे आंसर्स बताऊंगा, क्योंकि जो पैसेज था वो सेम था, तो पैसेज का भी मैं आंसर सीधे आपको मैं डिस्कस कर लेता हूँ। सीधे मैं आपको सिर्फ आंसर इसमें डिस्कस करूँगा, बताता चलूँगा और बिल्कुल भी आप कंफ्यूज मत होइएगा। चलिए बात करते हैं, पहले क्वेश्चन का आंसर आपका सी होगा। जी एफ एन। सेकंड क्वेश्चन का जो आपका जो करेक्ट आंसर फ्रेंड आप सभी को मैंने पहले वाले सेट में डिस्कस कर लिया, तो आंसर आप चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट करते हैं थर्ड क्वेश्चन जो आपका था, बताना था आपको दो रिस्पॉन्स बताने थे, तो इसका जो एग्जैक्ट आंसर फ्रेंड आपकी बात करें जो दो रिस्पॉन्स, पहला कौन सा था एंटरटेनमेंट, तो दूसरा आपके हम बात करें यहाँ पे experience to thrice, thrill of war without exposing us to its danger is the right answer for this question friend. Move on करते हैं आपके क्वेश्चन नंबर फोर्थ की तरफ। फोर्थ जो इसका जो ऑप्शन थे बहुत सारे अवेलेबल थे तीनों, जिसके चार जो करेक्ट आंसर फ्रेंड आपका option number C is the right answer for this question. जी हाँ, generate is the right answer. Move on करते हैं फिफ्थ क्वेश्चन की तरफ। फिफ्थ क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा फ्रेंड बात करें option number C is the right answer for this question. जी हाँ, ऑप्शन नंबर सी इसका right answer friend. Move on करते हैं क्वेश्चन सिक्स की तरफ। सिक्स्थ क्वेश्चन देख सकते हैं, आपको बताना था यहाँ पे स्पेक्टेटर क्या आपको करना था, compare, compare to surrogate warrior, तो इसका जो right answer friend option number C, इसका भी इसका right answer friend option number C is right answer for this question. Okay friend, seventh question की तरफ देखते हैं, why does the writer compare to a morality play. तो फ्रेंड इसको भी मैंने डिस्कस कर लिया, वहाँ से देख सकते हैं सेट नंबर वन जब डिस्कस किया तो उसमें हमने डिस्कस किया था, क्योंकि जो भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस मैं यहाँ पे बता रहा हूँ और सेट वन में मैंने डिस्कस किया पूरे ब्रीफ में, तो वहाँ से आप जाकर चेक कर सकते हैं my dear friend. चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। तो आपको स्टेटमेंट इसको, अ, कंप्लीट करना था यहाँ पे, तो, अ, क्रिएटिंग एनी कॉन्फ्लिक्ट बाय, तो फ्रेंड इसकी बात करें तो आप by aggressiveness is the right answer for this question. जी हाँ, by aggressiveness is the right answer. Move on करते हैं क्वेश्चन नाइन्थ भी मैंने वहाँ डिस्कस कर लिया, तो वहाँ से आप चेक कर सकते हैं। क्वेश्चन टेंथ की बात करें तो जो अप्रोप्रिएट टाइटल जो होगा इस, उम, पैसेज का जो है आपके सेट टू का, वो है आपका the true spirit of playing game is a title best. Okay friend, देखिए सेकंड पैसेज जो था आपका ये था। चलिए इसके अभी क्वेश्चंस को देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन का जो राइट आंसर फ्रेंड इसका आपका not given है होगा आपका। सेकंड क्वेश्चन की तरफ मूव ऑन करते हैं। सेकंड क्वेश्चन जो आपको जो दिया गया आपका, इसका जो right answer friend option number B is right answer at the time of a landing और taking off is the right answer. Question third की तरफ बात करते हैं। थर्ड जो question appropriate with one word आपको बताए थे, smaller planes are generally more आपका सस्पेक्टिबिलिटी, इसका जो right answer friend susceptibility is right answer for this question. Question fourth की तरफ बात करें फ्रेंड, आपको जो, जो था इसका जो right answer friend option number B is the right answer for this question. जी हाँ, the pilot must land and the earliest airport is the right answer for this question. चलिए फ्रेंड मूव ऑन करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की तरफ। फिफ्थ क्वेश्चन जो आपका based on the reading of the text state a point to further the statement, तो इसका जो राइट आंसर होगा फिफ्थ का friend option number A is the right answer for this question, but only a few are dangerous is the right answer. Move on करते हैं सिक्स्थ क्वेश्चन को। सिक्स्थ क्वेश्चन का मैंने डिस्कस कर लिया, वहाँ से आप देख लीजिए। सेवन्थ वहीं पे मैंने डिस्कस कर लिया है। देखिए सेवन्थ एट्थ नाइन्थ में वहाँ पे डिस्कस किया, आप जाकर चेक कर लीजिए। सीधे मैं क्वेश्चन नंबर टेंथ की तरफ मैं बताता हूँ। Been alarming is the right answer for this question number tenth. आप बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होइएगा फ्रेंड्स, क्योंकि आपका सेट नंबर वन और सेट नंबर टू का जो पैसेज था वो सेम था, इसलिए मैं आपको टाइम ज़्यादा ना लगे, इस वजह से मैंने इसी वीडियो में सभी को डिस्कस किया है। और जो से, जो, जो क्वेश्चन जो डिस, ब्रीफ में है, उसके आंसर मैंने सेट नंबर वन में जो डिस्कस कर रहा था मैं, तो सारे को मैं कंप्लीटली वन बाय वन मैं सभी को डिस्क्राइब किया, तो वहाँ पे आप जाकर चेकआउट कर सकते हैं जो क्वेश्चन मैंने अभी यहाँ पे डिस्क्राइब नहीं किया, क्योंकि यहाँ पे ऑब्जेक्टिव में अप्रोप्रिएट आंसर्स मैं बता रहा हूँ डायरेक्टली। ओके फ्रेंड, चलिए दूसरा जो आपका जो क्वेश्चन था वो इम्पेयर्ड कैंडिडेट का था, सभी ने कर लिया होगा। अब बात करते हैं क्रिएटिव राइटिंग स्किल की। जो राइटिंग स्किल थी आपको पहले नोटिस लिखनी थी, I hope notice आपने लिखा होगा और वर्ड लिमिट का ध्यान रखा होगा। अगर आपने इस सबको देखा हो तो फाइव मार्क्स आपके हाथ में होंगे, मिल जाएंगे। इस तरीके से फोर्थ जो क्वेश्चन था वह भी बहुत सिंपल था, इसमें भी आपको लिखना था और सभी ने अच्छे से मेंशन किया होगा तो आपको मार्क्स मिले होंगे। I hope writing section बिल्कुल भी बिल्कुल भी प्रॉब्लम क्रिएट नहीं किया होगा, क्योंकि सिर्फ आपको राइट करना था, प्रॉपर फॉर्मेट में आपने लिखा हो तो आपको मार्क्स डिस्ट्रीब्यूट किए जाएंगे बाय एग्जामिनर द्वारा। चलिए सेक्शन सी पे आ गए, लिटरेचर पोर्शन में देखें, लिटरेचर पोर्शन का जो पहला एक्सट्रैक्ट था वह भी आपका माई मदर्स एट 66 से ही था। तो पहले क्वेश्चन का जो आंसर होगा हम बात करें, जो पहले का जो आंसर होगा हम बात करें option number B fearful is a right answer for this question. जी हाँ, fearful is a right answer for this question. Second question की बात करें, कलरलेस का क्या होगा आपका, pale is a right answer. आपका मीनिंग जो होगा कलरलेस का क्या होता है, पेल होगा। और थर्ड क्वेश्चन की बात करें तो आपका रिपीटेशन कह सकते हो या फिर एलिट्रेशन कह सकते हो, आपका एनालॉजी। जी हाँ, स्माइल का क्या होगा, एनालॉजी। क्या होगा आपका, एलिट्रेशन भी कह सकते हो या फिर रिपीटेशन, रिपीट करते रहते हैं हम चीज़ों को उसमें। चलिए बात करते हैं फोर्थ क्वेश्चन की तरफ। फोर्थ जो आपका जो क्वेश्चन है इसका जो करेक्ट आंसर है option number A is the right answer for this question. A is true and B is false. जी हाँ, सेकंड वाला स्टेटमेंट फॉल्स है यहाँ पे, पहला स्टेटमेंट ट्रू है। ए आंसर इसका करेक्ट आंसर है। जी हाँ, मूव ऑन करते हैं फिफ्थ क्वेश्चन की तरफ। फिफ्थ क्वेश्चन जो आपका बताना है क्या, what childhood fear in the poet referring to, तो उसमें हमने डिस्कस कर लिया, वहां से आप जाकर चेक कर सकते हैं। सिक्स्थ क्वेश्चन की बात करें, सिक्स्थ क्वेश्चन का जो राइट आंसर फ्रेंड आपका होगा वो हम बात करें तो डाइंग, क्या होगा इसका, डाइंग भी कह सकते हो या फिर कलरलेस। जी हाँ, क्या होगा, pale as winter moon as suggest का क्या आंसर होगा, डाइंग होगा। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आपका सेवन्थ का बी भी देख लेते हैं, बहुत सारे कैंडिडेट सेवन्थ का बी भी अटेम्प्ट किया होगा, तो इसका जो राइट आंसर है पहले मैं सीधे बता दूं। देखिए पहले का जो आंसर फ्रेंड आपका वो होगा option number D, first and fifth is the right answer for this question. चलिए मूव ऑन करते हैं आपके सेकंड क्वेश्चन की तरफ। सेकंड क्वेश्चन के जो आपका होगा मैंने वहाँ पे डिस्कस कर लिया, देख लीजिएगा। थर्ड क्वेश्चन जो आप सभी का यहाँ पे क्या होगा, the road side stand owners pray for, तो इसका जो राइट आंसर होगा फ्रेंड आपका तो क्या होगा, C option number car stopping. वो क्या कर रहा था, कार को स्टॉप करना चाह रहा था। चलिए अब बात करते हैं एनालॉजी, यहाँ पे बतानी थी एनालॉजी, इसमें भी सेल्फिश कार का क्या होगा आपका, हम बात करें तो पर्सोनिफिकेशन होगा इसका, पर्सोनिफिकेशन। चलिए मूव ऑन करते हैं फिफ्थ क्वेश्चन की तरफ। फिफ्थ क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा फ्रेंड, इसमें भी स्टेटमेंट जो दिया है पहला वाला ट्रू है, दूसरा वाला स्टेटमेंट फॉल्स है। सिक्स्थ क्वेश्चन की बात करें तो squirrel of break breaks implies, तो क्या होगा, स्टॉपिंग ऑफ कार। क्या होगा फ्रेंड इसका answer, stopping car. Okay friend, stopping कार होगा इसका आंसर, स्टॉपिंग ऑफ कार। चलिए मूव ऑन करते हैं क्वेश्चन नंबर 8 यानी कि एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चन पे। तो एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा, पहले क्वेश्चन तो आपने लिख लिया होगा। सेकंड क्वेश्चन का हम बात करें तो सेकंड क्वेश्चन का जो आंसर फ्रेंड ऑप्शन नंबर आपका ए होगा। क्या होगा फ्रेंड आपका? Option number A is the right answer. That thought is was not money. Okay friend, thought is अब मनी नहीं है। सेकंड थर्ड क्वेश्चन की बात करें तो थर्ड क्वेश्चन का जो राइट आंसर friend option number D, इसका राइट आंसर होगा फ्रेंड क्या होगा फ्रेंड? थर्ड क्वेश्चन का जो राइट आंसर फ्रेंड डी होगा। और फोर्थ क्वेश्चन बात करें जो आपका था if you are trying to skin my suggest, तो फ्रेंड इसका जो राइट आंसर होगा टू रॉब और मगअप समवन, जी इसका राइट आंसर होगा। चलिए अब हम बात करते हैं मिस्टर लैम्ब वाले चैप्टर की। अगर किसी कैंडिडेट ने मिस्टर लैम्ब वाला किया होगा तो इसका जो राइट आंसर हम बात करें, पहले क्वेश्चन को मैंने वहाँ पे डिस्कस कर ली तो वहाँ से आप जाकर चेक कर सकते हैं। सेकंड क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा फ्रेंड हम बात करें यहाँ पे चूज करने थे अप्रोप्रिएट वर्ड्स, तो premised is the right answer, sorry friend इसका जो राइट आंसर है option number D is the right answer for this question. क्या होगा friend right answer? Option number D is the right answer. चलिए choose the correct options with the reference to the extract आपको बताने थे। थर्ड क्वेश्चन जो राइट आंसर फ्रेंड होगा option number B, they would not be, they would be repulsed by dairy is the right answer. चलिए बात करते हैं फोर्थ क्वेश्चन की तरफ। फोर्थ जो क्वेश्चन था फ्रेंड इसका जो राइट आंसर मैंने वहाँ पे डिस्कस कर ली, जाकर वहाँ से आप चेक कर सकते हैं। तो ओवरऑल फ्रेंड ये जो पेपर था बहुत ही सिंपल था। अब हम बात करेंगे फ्रेंड नाइन्थ क्वेश्चन की तरफ। नाइन्थ क्वेश्चन जो था, पहले क्वेश्चन को देख लेते हैं। पहला जो एक्सट्रैक्ट जो था आपका नाइन्थ का, वो आपका जो करेक्ट आंसर हम बात करें नाइन्थ के एक्सट्रैक्ट की पहले का, वो क्या होगा फ्रेंड आपको मैंने वहाँ पे डिस्कस करी तो वहाँ पे आप मैच कर सकते हैं। नाइन्थ की बी की सीधे हम बात करते हैं, पहले का जो आंसर हो फ्रेंड वहाँ होगा आपका फिर ऑप्शन नंबर ए। क्या होगा फ्रेंड यहाँ पे नाइन्थ क्वेश्चन के पहले का आंसर मैंने वहाँ डिस्कस करी, आप देख लीजिए डिस्क्राइब में था, इसमें मैंने कंप्लीट द सेंटेंस में बता दिया था। चलिए सेकंड में हम बात करते हैं, सेकंड क्वेश्चन जो राइट आंसर होगा option number A, the hut ments were shining and inviting is the right answer. Third question की बात करें, थर्ड क्वेश्चन का जो राइट आंसर friend option number B, they work in dim light is the right answer. Third के बाद फोर्थ क्वेश्चन की बात करें, फोर्थ क्वेश्चन का जो राइट आंसर फ्रेंड होगा friend option number A is the right answer for this question, ये condition is the right answer. Fifth question की बात करें तो लो एंड अनस्टेडी लाइटिंग कह सकते हो या फिर नो लाइट या फिर डिम लाइट कह सकते हो, फ्लिकरिंग ऑल लैंप्स का मतलब होता है। जी हाँ, सजेस्ट करना जो। What is the antonyms of rarely, तो रेयरली का क्या होगा फ्रेंड ऑलवेज हम कह सकते हैं, क्या कह सकते हैं always is the right answer. फिर उसके बाद जो क्वेश्चन था वो सारे आपको डिस्क्राइब करना था, तो I hope उसमें आपने लिखा होगा तो आपको फुल मार्क्स मिलेंगे, वर्ड लिमिट के अकॉर्डिंग आपने लिखा हो। चलिए अभी तक तो मैंने Set 2 और Set 1 डिस्कस कर लिया, अब चलते हैं सेट नंबर 3 की तरफ। Set 3 भी यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे। चलिए मूव ऑन करते हैं विदाउट टाइम वेस्ट किए हुए, प्लीज चैनल को Subscribe कर लिए।
चलिए फ्रेंड आ चुके हैं अब हम लोग सेट नंबर थ्री की तरफ। सेट नंबर थ्री में हम लोग बात करें फ्रेंड, सेट थ्री भी बहुत ही सिंपल था, फर्स्ट और सेकंड हमने डिस्कस कर लिया, सेट नंबर थ्री पे आ चुके हैं फ्रेंड। फ्रेंड आगे बढ़े उससे पहले मैं आपको सभी कैंडिडेट को फिर से मैं कह देता हूँ, जिन भी कैंडिडेट ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि ये चैनल आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और हेल्पफुल है आप सभी की एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। क्योंकि अब साइंस वाले स्ट्रीम के स्टूडेंट्स का जो एग्जामिनेशन अब मेन स्टार्ट होने जा रहा है, पहला एग्जामिनेशन केमिस्ट्री का है जो ट्वेंटी एट्थ फेब को कंडक्ट होने जा रहा है। ट्वेंटी एट्थ फेब की एग्जामिनेशन को लेकर हमारी टीम ने बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो एक बना दिया है, मोस्ट एक्सपेक्टेड Topics जो आपको पढ़ के जाने हैं आपके चैप्टर वाइज आपकी केमिस्ट्री में, तो उसके रिगार्डिंग वीडियो बना दिया है, जाकर चेक कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। और एक वीडियो और हम लाने वाले हैं इसके बाद, जिसमें और भी इंपॉर्टेंट Topics के बाद हमने डिस्कस करेंगे कौन कौन से इंपॉर्टेंट रिएक्शंस हैं, कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बेस्ड है, जिसके बेसिस पे क्वेश्चंस एग्जामिनेशन में पूछे गए। तो उन सब कुछ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, साथ साथ बेल आइकन को क्लिक कर लीजिएगा। वहीं हम बात करते हैं कॉमर्स वाले स्टूडेंट का, तो नेक्स्ट एग्जामिनेशन हम सभी बता दें आप सभी का इकोनॉमिक, इकोनॉमिक्स का होने जा रहा है। तो इकोनॉमिक्स के वीडियो भी हमने बहुत जल्दी ला दिए हैं, क्योंकि पहली वीडियो हमने अपलोड कर दिया, इसमें हमने नेट इनकम को डिस्कस किया है, नेशनल इनकम को, वहाँ से आप जाकर चेक कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। चलिए मूव ऑन करते हैं। देखिए सेक्शन ए की हम बात करते हैं सेट नंबर थ्री में, तो पैसेज आपके पास था ही, मैं इसके भी आंसर्स मैं बता देता हूँ सीधे, इसके पैसेज को मैं आंसर डिस्कस करूंगा। देखिए पहले क्वेश्चन का जो आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी होगा इसका, it include physical activity. Question second मैंने वहाँ पे कमेंट कर दिया, आप देख लीजिएगा वहाँ पे। थर्ड क्वेश्चन का रिस्पांस मैंने बता ही दिया, फिर से मैं आपको बता देता हूँ। देखिए इसका जो आपका होगा दो रिस्पांस बताए थे, पहला और दूसरा। तो पहले का जो रिस्पांस होगा आपका एंटरटेनमेंट, दूसरे का एक्सपीरियंस होगा आपका। थर्ड क्वेश्चन जो आपका देख सकते हैं, फोर्थ क्वेश्चन जो आपका है, आपका जो फोर्थ क्वेश्चन जो आपके पास अवेलेबल है, फोर्थ क्वेश्चन के जो आंसर्स होगा हम बात करें select the option that convey the opposite destroy, तो इसका जो राइट आंसर फोर्थ क्वेश्चन का होगा फ्रेंड आपका, वो आपका सी ऑप्शन होगा, generate is the right answer for this question. Question number fifth की बात करें, फिफ्थ क्वेश्चन का जो राइट आंसर ऑप्शन होगा option number C is the right answer for this question. Sixth question की बात करें फ्रेंड, सिक्स्थ क्वेश्चन जो है इसका जो आंसर करेक्ट होगा हम बात करें तो option number C, C six का भी right answer friend option number C होगा। Spectator who enjoy the match as an arm chair soldier is right answer. Seventh मैंने वहाँ पे डिस्कस कर लिया, एट्थ वहीं पे मैंने डिस्कस कर लिया, नाइन्थ मैं बता, नाइन्थ में वहाँ पे डिस्कस करूँ, सीधे मैं टेंथ पे आता हूँ क्योंकि मुझे टाइम वेस्ट नहीं करना है, आप जाकर चेक कर सकते हैं सेट नंबर वन और सेट नंबर टू में वहाँ पे डिस्कस करें। इसी वीडियो के लिए आप स्टार्टिंग में जाकर देख सकते हैं, जब मैंने Set 1 डिस्कस किया था तो वहाँ पे मैंने डिस्क्राइब में ब्रीफ में वहाँ पे मैंने एक्सप्लेन किया था आपको। चलिए टेंथ क्वेश्चन का जो राइट आंसर है हम बात करते हैं ऑप्शन नंबर डी, इसका जो, जो टाइटल जो बेस्ट अप्रोप्रिएट टाइटल हो सकता है the true spirit of playing game is a best title है। चलिए सेकंड पैसेज की बात करें, सेकंड पैसेज बहुत ही सिंपल था और इसके भी आंसर्स मैं आपको बताता हूँ जल्दी से। देखिए पहले क्वेश्चन का जो right answer of an option not given होगा। सेकंड क्वेश्चन की बात करें, सेकंड क्वेश्चन का जो राइट आंसर ऑफ एन आपकी बात करें तो इसका स्टेटमेंट का जो right answer of an option number B at the time of landing और अ taking off is right answer. चलिए थर्ड क्वेश्चन का राइट आंसर मैं बता दूं सस्पेक्टेबिलिटी होगा।
फोर्थ क्वेश्चन की बात करें, फोर्थ क्वेश्चन जो था इसका देख सकते हैं। फोर्थ क्वेश्चन का जो राइट आंसर फ्रेंड होगा option number B is the right answer for this question. जी हाँ, option number B is the right answer. The pilot must land at the earliest airport is the right answer. Fifth question की बात करें, फिफ्थ क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो friend option number A is right answer, but only a few are dangerous is right answer. Six question की बात करें फ्रेंड, सिक्स क्वेश्चन सेवन्थ और एट्थ नाइन्थ में वहाँ पे डिस्कस कर चुका हूँ। सीधे टेंथ की बात करता हूँ। टेंथ क्वेश्चन का जो right answer friend been alarming is right answer for this question. चलिए अब बाकी इम्पेयर्ड कैंडिडेट्स के लिए था। राइटिंग स्किल्स की बात करें, राइटिंग स्किल्स में यहाँ पे बहुत सिंपल थी। राइटिंग स्किल्स जो उन्होंने फॉर्मेट बराबर बनाया होगा तो आपको मार्क्स मिले होंगे और अप्रोप्रिएट वर्ड लिमिट के अकॉर्डिंग आपने लिखा होगा। तो नोटिस था पहला, आपने लिखा होगा। इसी तरीके से सारी चीज़ें सिंपल थी। आई होप आपने राइटिंग सेक्शन कंप्लीट कर लिया होगा। बात करते हैं लिटरेचर पोर्शन की। लिटरेचर पोर्शन में पहला क्वेश्चन आपका एक्सट्रैक्ट बेस्ड था। इसमें भी एक्सट्रैक्ट जो था आपका मदर्स एट 66 के साथ बहुत ही सिंपल था। आई होप आपने कर लिया होगा। सीधे चलते हैं इसके आंसर्स की तरफ। पहले क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका रिग्रेटफुल इज राइट आंसर होगा। सेकंड क्वेश्चन की बात करते हैं आप सभी के लिए, सॉरी फ्रेंड, इसका फियरफुल इसका आंसर होगा। Option number B is right answer, fearful is the right answer, note कर लीजिएगा। मूव ऑन करते हैं सेकंड क्वेश्चन की तरफ। सेकंड जो क्वेश्चन था आपका कलरलेस, कलरलेस का क्या होगा फ्रेंड, आपको एग्जैक्ट मीनिंग बतानी थी तो पेल होगा। क्या होगा friend, P A L E, pale होगा। मूव ऑन करते हैं थर्ड क्वेश्चन जो एनालॉजी पूछा गया था स्माइल का क्या होगा फ्रेंड आपका एलिट्रेशन या रिपीटेशन कह सकते हैं। चलिए मूव ऑन करते हैं फोर्थ क्वेश्चन की तरफ। फोर्थ क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा फ्रेंड आपका option number A is right answer for this question. A statement true था, बी स्टेटमेंट फॉल्स था। चलिए बात करते हैं फिफ्थ स्टेटमेंट का। Fifth, what childhood fear the poet referring to, तो लूजिंग देयर मदर, उसको डर था कि मदर उसकी लॉस कर चुकी है, बट ऐसा नहीं था। फिल द ब्लैंक्स करने थे अप्रोप्रिएट वर्ड से। Pale as a winter moon suggested to, इसका फ्रेंड कलरलेस होगा आंसर फ्रेंड कलरलेस होगा। मूव ऑन करते हैं सेवन्थ के और वाले सेक्शन की तरफ, और वाले सेक्शन के भी आंसर देख लेते हैं। तो पहले क्वेश्चन का जो राइट आंसर फ्रेंड होगा वो ऑप्शन नंबर फोर होगा। सेकंड क्वेश्चन जो आपका इनोसेंट डिजायर है तो फ्रेंड इसका होगा चाइल्डिश चाइल्डिश लॉगिंग, इसका राइट आंसर होगा फ्रेंड चाइल्डिश लॉगिंग इसका राइट आंसर होगा। मूव ऑन करते हैं थर्ड क्वेश्चन की तरफ। थर्ड को जो क्वेश्चन होगा इसका option number C is the right answer. Car को स्टॉप करना चाह रहा था कार के साइड में खड़े होकर। क्वेश्चन नंबर फोर्थ जो है आपका complete the following analogy complete करने थे। सेल्फिश कार का जो होगा आपका पर्सोनिफिकेशन होगा, personification is the right answer for this question. Please video को शेयर कर दिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि अब हम इंपॉर्टेंट वीडियो केमिस्ट्री के लाने जा रहे हैं, तो केमिस्ट्री के देखने की वीडियो फर्स्ट टाइम विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। साथ साथ लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मोस्ट एक्सपेक्टेड Topics जो आपको पढ़ के जाने हैं केमिस्ट्री के एक्सपेक्टेड चैप्टर से, तो आप जरूर देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। चलिए बात करते हैं फिफ्थ क्वेश्चन की तरफ। फिफ्थ क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा फ्रेंड बात करें आपका फिफ्थ क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ए, इसका भी पहला स्टेटमेंट जो था ट्रू था, दूसरा स्टेटमेंट फॉल्स था। चलिए मूव ऑन करते हैं सिक्स क्वेश्चन की तरफ।
Squirrel of break implies का जो राइट आंसर फ्रेंड उसकी हम बात करें यहाँ पे जो दिया गया इसका जो राइट आंसर फ्रेंड आपका होगा फ्रेंड स्टॉपिंग ऑफ कार, क्या होगा friend right answer? Stopping of car is right answer. Question number 8 की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन 8 जो था आपका एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चन थे, तो एक्सट्रैक्ट मैंने वहाँ पे डिस्कस कर लिया, बिल्कुल परेशान थे, वहाँ से आप जाकर चेक कर सकते हैं इसके राइट आंसर की तरफ। चलिए सेकंड क्वेश्चन की बात करते हैं, इसका जो आंसर होगा फ्रेंड करेक्ट होगा friend option number A is the right answer, thought is was not money. Third question की तरफ बात करते हैं। थर्ड का जो राइट आंसर फ्रेंड होगा आपका option number D is right answer for this question. चलिए मूव ऑन करते हैं। फोर्थ क्वेश्चन था, if you are trying to skin my suggest to rob I और mug up someone is right answer. चलिए अब हम मूव ऑन करते हैं और वाले सेक्शन मिस्टर लैम वाले चैप्टर की तरफ। मिस्टर लैम वाले चैप्टर का पहला क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा फ्रेंड वो बात करें वो आपका मैंने वहाँ पे डिस्कस कर ली, जाकर आप चेक कर सकते हैं सेट नंबर 1 की जब मैं डिस्कस कर रहा था। चलिए बी पोर्शन की तरफ बात करें, सेकंड जो क्वेश्चन था इसका जो राइट आंसर होगा फ्रेंड वो होगा आपका, अम, ऑप्शन नंबर 4। जी option number D is right answer, positive इसका राइट आंसर होगा friend, positive, option number D is right answer. Third question की तरफ मूव ऑन करते हैं। थर्ड क्वेश्चन जो दिया गया फ्रेंड आपका ऑप्शंस आपके पास अवेलेबल थे, तो इसका right answer friend option number B is right answer. जी हाँ friend, they would be are repulsed by dairy इसका राइट आंसर है। चलिए फोर्थ क्वेश्चन की तरफ मूव ऑन करते हैं। फोर्थ भी वहाँ पे मैं डिस्कस कर लिया था क्योंकि what does the Mister Lamb mean, they might, they might को वहाँ पे मैं डिस्कस किया था, वहाँ पे आप जाकर देख सकते हैं। ठीक है फ्रेंड, चलिए नाइन्थ क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नाइन्थ क्वेश्चन के जो आंसर्स हैं उसको डिस्कस करते हैं। पहला स्टेटमेंट वहाँ पे था, मैं डिस्कस किया है, एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चन थे, कंप्लीट करना था सेंटेंस, तो चलिए वहाँ देख सकते हैं आप। सेकंड क्वेश्चन की बात करते हैं। सेकंड क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा फ्रेंड ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा friend option number A, the hut mans were shining and inviting इसका राइट आंसर होगा friend. They are they third question जो दिया गया आपका, थर्ड क्वेश्चन जो ऑप्शन दिया गया आपका अवेलेबल था, option number B is right answer, they work in a dim light इसका राइट आंसर है। चलिए फोर्थ क्वेश्चन की तरफ मूव ऑन करते हैं फ्रेंड। फोर्थ क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा फ्रेंड वो होगा ऑप्शन नंबर ए कंडीशन इसका राइट आंसर होगा। फ्लिकरिंग ऑयल लैंप का क्या answer friend, no light, dim light हम कह सकते हैं। जी हाँ फ्रेंड, फिफ्थ क्वेश्चन की बात करते हैं रेयरली, तो रेयरली का फ्रेंड आपको एटॉमिक्स बताएं तो वो होगा फ्रेंड ऑलवेज इसका एटॉमिक्स होगा। तो I hope मैंने आपको बता दिया सेट नंबर 3 के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे, तो और साथ साथ जो भी आपके सॉल्यूशंस थे मैंने आपको डिस्क्राइब कर दिया है, और बाकी जो क्वेश्चंस बच गए हैं वो सारे आपको डिस्क्रिप्टिव आपको आंसर्स लिखने थे, वो सभी के आंसर्स आप सभी ने लिखे होंगे अप्रोप्रिएट वर्ड लिमिट के अकॉर्डिंग, तो आपको मार्क्स मिले होंगे। और साथ साथ अब अगली वीडियो जिन भी कैंडिडेट को अगर पूरा सॉल्यूशन चाहिए और जो क्वेश्चंस आपको मैंने इसमें नहीं बताए हैं आप जाकर चेक कर लीजिएगा। इसी में मैंने सेट नंबर 1 जब मैं डिस्क्राइब किया हूँ तो उसमें मैंने सभी क्वेश्चंस के आंसर डिस्क्राइब वे में आपको दिया है, तो आप जाकर आंसर्स वहाँ से मैच कर सकते हो फ्रेंड। और साथ साथ अब आप सभी का नेक्स्ट पेपर Chemistry का होने जा रहा है, साइंस के स्टूडेंट्स का, तो वहाँ से आप जाकर चेक कर सकते हैं।
इंपॉर्टेंट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस की वीडियो मैंने बना दिया, चैप्टर वाइज डिस्कस किया Topics की, और साथ साथ अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो डिस्कस करेंगे आप सभी के इंपॉर्टेंट रिएक्शंस, वो बहुत ही जल्द हम लाने वाले हैं। तो जरूर चैनल को Subscribe करिए, फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो साथ साथ इस वीडियो को सभी के पास शेयर कर दिया। Complete Solution मैंने यहाँ पर डिस्कस कर लिया, set number 1, set number 2, set number 3 आपके पेपर का। फ्रेंड इसी तरीके की इंपॉर्टेंट वीडियो आपके साथ हमेशा लाते रहेंगे, तो प्लीज़ शेयर करिए सभी कैंडिडेट के पास और वीडियो को लाइक करिएगा। फिर मिलेंगे फ्रेंड नेक्स्ट वीडियो में। So thank you for watching this video, thank you.